गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग बीपीएससी के मेन का जो Exams होने वाला है सिक्सटी फिफ्थ का, या कहीं भी कोई Exams हो जिसमें साइंस एंड टेक का क्वेश्चन आता हो, उससे संबंधित कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चन का अध्ययन कर रहे थे। तो उसी में आज हम लोग क्या देखेंगे, यह पांचवा वीडियो होगा और इसमें आज हम लोग देखेंगे सरकार द्वारा घोषित बायोफ्यूल जैव ईंधन नीति 2018 के प्रावधानों पर चर्चा करेंगे और भारत जैसे विकासशील देश में जैव ईंधन की चुनौती क्या चुनौती है, दिक्कत परेशानी है और संभावना है, इसका भविष्य क्या है, इस पर देखेंगे हम लोग। तो शुरू करते हैं। मानव प्रौद्योगिकी के मामले में हमेशा से विकासशील रहा है। कौन? तो मानव की बात हो रही है। इस विकास में उसका सबसे बड़ा सहायक अगर कोई है तो क्या है? ऊर्जा। लेकिन ऊर्जा क्या है? तो इसकी मात्रा सीमित है। तद से ने उसे अन्य विकल्पों पर सोचने के लिए मजबूर कर दिया। किसको? मानव को। इसी कड़ी में पारंपरिक ऊर्जा स्रोत जैसे कोयला, पेट्रोल, डीजल, पेट्रोल या लकड़ी कहिए, ये सब पारंपरिक हैं जो खत्म होने वाले हैं। पर अपनी निर्भरता कम करते हेतु हुए अब ऊर्जा के नए विकल्प जैसे बायोफ्यूल यानी जैव ईंधन। क्यों? क्योंकि जो पारंपरिक ऊर्जा के स्रोत हैं वो प्रदूषण फैलाते हैं और जो बायोफ्यूल है, नाम ही है बायो यानी जैव फ्यूल होगा तो यह ऊर्जा प्रदूषित कम करेगा के इस्तेमाल की बात हो रही है। जैव पदार्थों पर आधारित ईंधन जैव ईंधन कहलाते हैं। इनका उत्पादन आमतौर पर कृषि फसलों से किया जाता है। जैव ईंधन के दो प्रकार होते हैं, कौन कौन? तो एक इथे, इथेनॉल और जैव डीजल यानी बायोडीजल। इथेनॉल को आमतौर पर मक्के और गन्ने से बनाया जा सकता है, जबकि जैव डीजल को तार के वृक्ष यानी मुख्यतः तेल, सोयाबीन मुख्यतः जैसे सोया और कैनोला जैसे रेपसीड भी कहा जाता है, के फल से बनाया जाता है। जैव ईंधन को इक्कीसवीं सदी का फ्यूल कहा जा रहा है। जैव ईंधन की अवधारणा को अब पूरी दुनिया से मान्यता मिल रही है। अब इसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता मिल चुकी है और इसको क्या कहा गया कि इक्कीसवीं सदी का यह फ्यूल कहा जा रहा है। जैव ईंधन की अवधारणा को अब पूरी दुनिया से मान्यता मिल रही है। कच्चे तेल की आयात निर्भरता कम करने तथा किसानों की आय को दुगुना करने को लेकर केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय बायोफ्यूल नीति 2018 की घोषणा की। उसके क्या क्या प्रावधान थे? राष्ट्रीय जैव ईंधन नीति 2018 में जैव ईंधन की अलग अलग कैटेगरी तय की गई है, जिसे basic biofuel, advance biofuel, bio CNG आदि में बांटा जाएगा। इस कैटेगरी के अनुसार ही उचित वित्तीय और आर्थिक प्रोत्साहन का प्रावधान किया जाएगा। नीति में जैव ईंधनों को आधारभूत जैव ईंधनों यानी पहली पीढ़ी वन जी के बायो इथेनॉल और बायोडीजल तथा विकसित जैव ईंधनों यानी दूसरी पीढ़ी यानी टू जी के इथेनॉल। तो देखिए प्रथम में क्या होगा, प्रथम में डायरेक्ट जैसे गन्ना या जो अनाज है जो मानव खाता है उससे ईंधन बनाया जाता है, वह वन जी कहलाता है। उसी तरह टू जी मतलब क्या होगा कि जो कचरे हैं, कचरा या जो मानव छोड़ दिया है अनाज, मानव उपयोग के लायक नहीं है, उनसे बनाया जाता है, जो ऊर्जा निकलेगा वह टू जी होता है। और थ्री जी थ्री जी क्या होता है? यह प्राय है एल्गी या शैवालों के द्वारा, उसके किण्वन द्वारा जो अल्कोहल यानी बायो इथेनॉल तैयार किया जाता है, उसको थ्री जी या थर्ड जनरेशन का कहा जाता है। लेकिन जो थर्ड जनरेशन वाला है वह बहुत महँगा है और फर्स्ट जनरेशन वाला है वो डायरेक्ट मानव के फूड सिक्योरिटी को ही चैलेंज कर देता है। तो इसी तरह इसको तीन भागों में बांटा गया है। और यहाँ क्या है, यहाँ देखिए इसमें क्या क्या बंटवारा है कि नीति के नीति ने जैव ईंधनों को आधारभूत जैव ईंधनों यानी आधारभूत तो पहली पीढ़ी वन जी के बायो इथेनॉल और बायोडीजल तथा विकसित जैव ईंधनों को यानी दूसरे पीढ़ी के टू जी के इथेनॉल और निगम के ठोस कचरे से लेकर ड्रॉप इन ईंधन तीसरी पीढ़ी यानी थ्री जी के जैव ईंधन बायो सी एन जी आदि में श्रेणीबद्ध किया गया है, ताकि प्रत्येक श्रेणी के अंतर्गत उचित वित्तीय और आर्थिक प्रोत्साहन को बढ़ाया जा सके। इस नीति के द्वारा अब क्या होगा, गन्ने का रस, चीनी युक्त सामग्री, स्टार्च युक्त सामग्री तथा क्षतिग्रस्त अनाज जैसे गेहूं, टूटे चावल और सड़े हुए आलू का उपयोग करके इथेनॉल उत्पादन हेतु कच्चे माल के दायरे का विस्तार किया गया है। अतिरिक्त उत्पादन के चरण के दौरान किसानों को उनके उत्पाद का उचित मूल्य अगर न मिले तो क्या होगा, वो भी खतरा बना सकते हैं जैव ईंधन। रखते हुए इस नीति में जैव राष्ट्रीय जैव ईंधन समन्वय समिति की मंजूरी से इथेनॉल उत्पादन के लिए पेट्रोल के साथ उसे मिलाने हेतु जो अधिशेष अनाज अगर बच रहा है, आपके खाने से अधिक हो रहा है, तो उसको बायो इथेनॉल बनाया जा सकता है। जैव ईंधनों के लिए नीति में टू जी इथेनॉल जैव रिफाइनरी को वन जी जैव ईंधनों की तुलना में अतिरिक्त कर प्रोत्साहन, उच्च खरीद मूल्य आदि के अलावा छः वर्षों में पाँच हज़ार रुपये की निधियन योजना हेतु वायबिलिटी गैप फंडिंग का संकेत दिया गया है। ऐसा क्यों दिया जाएगा? क्योंकि जो फर्स्ट जनरेशन है वो डायरेक्ट अनाज से ही बनाया जाता है, लेकिन जो सेकेंड जनरेशन है वो अपशिष्ट या मानव ने जो खाना अनाज छोड़ दिया है, जो मानव के उपयोग के लायक अनाज नहीं है, उनसे बनाया जाता है। यही कारण है कि सरकार सेकेंड जनरेशन को अधिक बढ़ावा दे रही है। और इसमें चुनौती क्या है, तो देखिए चुनौती में भारत की फ्यूल टेक्नोलॉजी को उन्नत बनाए बिना इस नीति को कारगर नहीं बनाया जा सकता। दूसरा, सर्वप्रथम गन्ना मिलों का आधुनिकीकरण किया जाना भी तो आवश्यक है। तीसरा, तकनीकी तथा अवसंरचना के विकास के बिना इस नीति के सकारात्मक परिणामों तक नहीं पहुंचा जा सकता है। चौथा, किसी भी नीति की सफलता उसके कुशल कार्यान्वयन पर निर्भर करती है, अतः इस नीति का कुशल कार्यान्वयन ही इसकी सबसे बड़ी चुनौती है। और एक और है, किसानों के अतिरिक्त आय के साधनों के साथ ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार के अवसर निर्मित किए जा सकते हैं, जिससे सामाजिक और आर्थिक विकास को बल मिलेगा।
आगे है, इसे चुनौती है और कुछ संभावनाएं भी हैं। जैसे क्या होगा, वर्तमान में भारत में क्या होता है, पेट्रोल खरीदना पड़ता है और चौरासी परसेंट भारत क्रूड ऑयल विदेश से मंगाता है। ये दूसरी बात है कि अभी जो हाल हो गई है, अगर भारत में स्टोरेज क्षमता होता तो भारत कितने सालों के लिए तेल जमा कर सकता था, लेकिन ऐसा तो है नहीं। वर्तमान में भारत में पेट्रोल में दस परसेंट एथेनॉल मिलाने की मंजूरी दी गई है, जिसे बढ़ाकर बीस परसेंट किया गया है। लेकिन अभी भी मैटर क्या है कि दो परसेंट भी पेट्रोल में इथेनॉल का मिलावट नहीं हो पा रहा है। आयात पर जिसे क्या होगा, साढ़े पाँच लाख करोड़ रुपए खर्च करने में बढ़ क्या होगी, बचत हो जाएगी। और हर दिन कई सौ करोड़ रुपए के अनाज के बर्बादी को रोकने के लिए बायोफ्यूल नीति कारगर साबित होगी। इसी नीति से गन्ना किसान जिनको चीनी बनता है उनको पैसा न मिल पाता है, अतः गन्ना किसान को भी लाभ पहुंचेगा, वो अस्थायी समाधान खोज लेंगे। कच्चे तेल के आयात पर निर्भरता खत्म हो जाएगी और यह पर्यावरण प्रदूषण को कम करने में भी कारगर सिद्ध होगा। तो क्लियर है, आगे देखते हैं। यानी आज हम लोग क्या पढ़े हम लोग अभी, तो हम लोग देखे सरकार द्वारा घोषित बायोफ्यूल नीति यानी जैव ईंधन संबंधित अगर कोई क्वेश्चन आ जाए तो हम आशा करते हैं कि हम लोग लिखने में सक्षम होंगे। अब इसके बाद क्या देखेंगे हम लोग, तो भारत के परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम, यह बार बार एग्जाम में आता है, तो इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे तो अगले वीडियो में। तब तक आशा करते हैं कि अच्छा लगे जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।